नमस्कार आप जूर्चुके चैनल वन के साथ और मैं हो संदीप मिश्रा दिन भर की तमाम बड़ी खबरों के साथ आपके समक्ष पेश हुआ हूँ आज दिन भर की खबरों की बात करें तो आज देश भर में विश्र स्वास्त दिवस जो है वो मनाया गया जिसमें उन तमाम डॉक्टर्स को नमन किया गया जिन्होंने अपनी जान की परवा ना करते हुए करोना काल में मरीजों को ठीक किया और देश के लिए समर पित रहे वहीं जम्मु कश्मीर की बात करें तो परिवार स्वास्त सरवेक्षन में जम्मु कश्मीर पहले से स्वास्त के छेतर में काफी बहतर हुआ है और जन्ममित्यु दर में भी काफी जादा कमी आई है वहीं अगली खबर की बात करें तो आज जमू कश्मीर की पूर मुख्यमंत्री मेबा मुफ्ती की बेटी इलतजाब मुफ्ती के द्वारा प्रेस वारता की गई जिसमें उन्होंने साफत और से जमू कश्मीर प्रशासन को घेरा और ये कहा कि बेवज़ा उनका पासपोर्ट जो है वो उन्हें नहीं दिया गया और अब जब उन्हें पासपोर्ट दिया गया है तो कई सारी शर्तों के साथ दिया गया है और केवल दो वर्ष के लिए दिया पासपोर्ट में बड़ा क्लिरली लिखा है कि it's valid for UAE only और मैं ये एक बात बहुत क्लिरली कहना चाहती हूं कि कल Honorable Judiciary को mislead किया गया और जो पासपोर्ट Officer है उनने जुडिशरी में ये कोट में ये कहा गया कि हमने इसको पासपोर्ट इशू कर दिया है और इसमें जो हमारे Honorable Deputy Solicitor General है उनका नाम शमसी साव है उनने भी जो मेरे जज जो मेरा कोर्ट केस सुन रहे थे लेडी हैं वो उनको ये कहा कि आप ये petition डिस्मिस कर दीजे क्योंकि हमने को पासपोर्ट इशू कर दिया है तो एक कौन सा पासपोर्ट है आप मुझे खुद बताइए मैं इंडियन एक citizen हूँ बात में आप coffee ले लीजेगा मैं एक law abiding citizen हूँ मैंने आज तो कोई कानून नहीं तोड़ा है और ये दो साल का पासपोर्ट इशू करने के लिए भी मेरे लिए मेरे नाम पे ये official secret act invoke किया गया और ये secret act तब invoke किया जाता है जब किसी भी इंडियन citizen के against espionage यानि जासूसी का कोई चार्ज हो और जो मेरे against adverse report दी गई है CID में सबसे पहले तो CID में court में ये कहा कि हम इनका passport नहीं रोक रहे हैं हम इलतिजा का कोई भी fundamental right violate नहीं कर रहे हैं जैसा कि आप जानते हैं right to travel abroad is a fundamental right and I am being deprived of that right and ये मेरे साथ हो रहा है और मैं एक पूर्व मुख्य मंत्री की बेटी हूँ आप मुझे खुद बताइए मैंने कोई कानून तोड़ा है जो ये दिविंदर जी है जो passport officer है उनने CID से खुद पूचा कि मेरे against कोई charge sheet है कोई FIR है और आप लोग journalist है आप सारे जाके प्लीज पता करवाएए मेरे against कोई charges है क्या मेरे against कोई FIR है कोई charge sheet है तो मेरा कसूर क्या है अगली खबर की बात करे तो आज director of school education की तरफ से तमाम माननेता प्राप निजी स्कूलों को जो है दिशान देश जारी किये गए और उसमें साफतोर से कहा गया कि कोई भी स्कूल जो है अभी वावक या विद्यार्थियों को किसी खास दुकान से किताबें, युनिफॉर्म या पाठे करम से जुड़ी वी तमाम समंदिच चीजें लेने के लिए बात दे नहीं कर सकता यदि इस तरह की शिकायत उनके समक्ष आती है तो उस स्कूल के खिलाफ जो है उचित कारवाई की जाएगी वहीं अगली खबर की बात करें तो आज जम्मू में बड़े परदे पर केसी पी वी आर में डोगरी फिल्म मौज मस्ती जो है रिलीस की गई तमाम उस फिल्म से जुड़ेवे कलाकारों से भी हमने बात की और तमाम अगलाकारों का यही कहना था कि जादा से जदा लोग जो है इस फिल्म को देखें ताकि जो उनकी छेतरी भाषा डोगरी है उसको जादा से जदा लोगों तक पहुचाया जा सके और लोग जो है अपनी भाषा के लिए जावरुख भी हो सके। कि अपनी भारात वह भी काफी सरी लोग ने सुरूब तो मुझे मैं चाहती हो पंजाबी हिंदी हम अपनी डोगरी को भी पर्मोट करना चाहिए तो डोगरी जो है हमारी मात्रभाश्या है डोगरी के लिए जो जो कदम उठाया गया है बहुत सही हम उझे लगा और खुशी हो जैसे कि यह शड़ी करें मोज मस्ती तो बहुत कोशिश की है अब आगे पब्लिक हम मैं चाहती हूं कि लोग पसंद करें देखें पिचर आएं पी वी आर में और मैं बस यहीं कहूंगी कि डोगरी को प्रमोट करें हमारा नेक्स्ट यही है कि यह फिल्म अगर दर्सकों का अगर सा योग रहा तो हम उनसे प्रामिस करते हैं कि हम आगे बहुत जल्द अगली फिल्म लेके आएंगे और एक बहुत अच्छा कोई नो कोई मैसेज मतलब फिल्म सिर्फ कमेडी नहीं होगा इंटरेंड नहीं होगा हमारी कोशिश है कि फिल्म एक मैसेज दे समाज को तो उन्होंने करोना से जुड़े वे तमाम मुद्दों पर बात की और तमाम राज्यों को दिशा निर्देश जारी किया गया क्यूंकि पिछले दिनों से बात करें तो लगा था करोना संकरमन के मामलों में वृधि आई है और आज की बात करें तो 6000 से अधिक मामले करोना संकरम के मामले आ रहे हैं उस पर भी जो है वो कड़ी नजर बनाए रखें इसके साथ ही आपको बताते चले मौसम की बात करें तो आज जमू में दिन में तापमा जो है लगबग 32 डिगरी के आसपास जो है वो दर्ज किया गया और जमू श्री नगर राश्टे राजमार्ग जो ह कामने आये हैं इसलिए हमारी तमाम लोगों से अपील रहेगी कि जितने भी नियम करोना संक्रमन के मामलों को रोकने के लिए जो भी प्रशाशन की तरफ से दिशा निर्देश जारी किये जाते हैं उन तमाम निर्देशों का पालन करें ताकि इस संक्रमन को जो है रोका जा सके खिलाल बने रहे हम आज साथ देखते रहे चैनल वन नमस्कार